नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका The News Launcher पर। दोस्तों, आज दीपावली की पूर्व संध्या पर बधाई देने का आपको मन कर रहा है, बधाई दूंगा भी, दे भी रहा हूं, लेकिन इस बधाई के दौर में जरा भारत की बदहाली को भी यदि हम देखें तो आज जिस दौर में अमृतकाल, अमृत महोत्सव, पाँच ट्रिलियन की economy, bullet train, Vande Bharat, सबकी बातें हो रही है, इसी दौर में गुजरात के सूरत शहर में यूपी बिहार की तरफ जाने वाली ट्रेनों को पकड़ने के लिए, उसमें सवार होने के लिए जो भगदड़ मची है, पर्व त्योहार पर अपने घर पहुंचने के लिए जब लोग कतारों में खड़े थे और उसके बाद स्टेशन पर जो भगदड़ मची है उसमें लोगों के हताहत होने की खबर आ रही है। कहा जा रहा है कि एक व्यक्ति की जान चली गई है। और इसी दौर में देश के प्रधानमंत्री, पूरा का पूरा प्रचार तंत्र, गोदी मीडिया भारत की तरक्की की एक ऐसी तस्वीर दिखा रहा है जिसमें रोजगार की कमी सभी बात कर रहे हैं। रोजगार के साथ-साथ तमाम दूसरी बातें भी लोग कर रहे हैं कि महंगाई बढ़ती जा रही है, असंगठित क्षेत्र टूट सा गया है, एमएसएमई सेक्टर पर जिस प्रकार की उम्मीद थी वो दिख नहीं रही है और व्यवस्था सिर्फ किसी खास कॉरपोरेट को मजबूत बनाने के लिए काम करती हुई दिखती प्रतीत हो रही है। लेकिन इस दौर में जरा उस हिंदुस्तान को देखिए जो पाँच किलो राशन पर जिंदा है। इक्यासी करोड़ लोग, यानी इस देश की लगभग साठ फीसदी, सिक्सटी परसेंट आबादी जब पाँच किलो राशन की सरकारी इमदाद पर जिंदा होने की खबरें आती है और सत्ता इसे अपनी उपलब्धि के तौर पर ढोल पीटते पीटते हुए बताती है, तो उस दौर में ये जानना भी जरूरी हो जाता है कि रेलवे स्टेशन पर जनरल और स्लीपर बोगियों में सवार होने के लिए पर्व त्योहार के मौके पर जो लोग अपनी जान गंवाने की हद तक चले जाते हैं, सूरत और दूसरे औद्योगिक शहरों में जान गंवाने की हद तक चले जाते हैं, वो स्थिति उसी भारत की तस्वीर है। उन्हीं इक्यासी करोड़ में से किसी न किसी व्यक्ति की, किसी न किसी परिवार की तस्वीर है जिसके घर पाँच किलो राशन की सरकारी इमदाद मुहैया कराई जा रही है। लेकिन इस दौर में जरा ये महत्वपूर्ण हो जाता है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि जरा मौजूदा दौर को आप देख लीजिए, सरकार के दावे क्या हैं, विकास के दावे क्या हैं, इन विकास के दावों में बुलेट ट्रेन आती है। क्या इस बुलेट ट्रेन का टिकट कटाने की क्षमता उन इक्यासी करोड़ लोगों की है जो पाँच किलो राशन पर जिंदा है? उस व्यक्ति की है जिसकी जान आज सूरत रेलवे स्टेशन पर गई है, क्या उसके घर तक वो बुलेट ट्रेन जाएगी? ये सारे सवाल हैं। और जिस वंदे भारत की बात प्रधानमंत्री करते हैं, जो काम रेल मंत्री को करना चाहिए, छोटे-मोटे उद्घाटन जो रेलवे नई-नई ट्रेनों के होते हैं, क्या वो वंदे भारत ट्रेन उस, उस यात्री को वहां ले जा सकती है? क्या उस वंदे भारत ट्रेन का टिकट खरीदने की औकात, उसकी क्षमता, उसकी आर्थिक हैसियत है उस आदमी की जो घायल हुए हैं, जिनकी जान गई है? स्वाभाविक है कि नहीं है।
यह हिंदुस्तान चंद लोगों का हिंदुस्तान बनाया जा रहा है, चंद पूंजीपतियों का, इस देश की एक फीसदी से भी कम आबादी का एक ऐसा हिंदुस्तान बनाया जा रहा है जिस हिंदुस्तान में दाता और पाता के बीच में एक तरफ नब्बे, पंचानवे, निन्यानवे फीसदी गरीब निम्न मध्य वर्ग की और सरकारी राशन पर जिंदा वो आबादी हो और दूसरी तरफ तमाम सुविधाओं से युक्त वो चंद आबादी जिसके हाथ में हिंदुस्तान की पूरी दौलत और पूरी हैसियत हो। आज उसकी पूरी पोल पट्टी कहीं और से नहीं बल्कि गुजरात से खुली है। भारतीय रेल की बात करें, बुलेट ट्रेन की बातें होती है, अमृतकाल की बातें होती है, भारतीय रेलवे में साढ़े तेरह से चौदह लाख सरकारी कर्मचारियों को बहाल करने की, उनको नौकरी पर रखने की क्षमता है, लेकिन संसद में रेल मंत्री बहुत ही बयान देते हुए, लिखित जवाब दे, देते हुए तनिक भी उनके चेहरे पर शिकन नहीं आती जब वो ये कहते हैं कि ढाई लाख के करीब पद भारतीय रेल में खाली है। यानी भारतीय रेल में हर छठा पद खाली है। छह लोगों में से एक व्यक्ति भारतीय रेल में जिसको चाहिए वो नहीं है। दुर्घटनाएँ होती है, स्टेशन पर अव्यवस्था होती है, कौन जिम्मेदार है? फॉर्म भरने के बाद जब एग्जाम देने के लिए लड़के निकलते हैं, करोड़ों फॉर्म एक साथ भरे जाते हैं, खासकर रेलवे के एग्जाम में क्या होता है, कौन जाते हैं? तो चाहे वो हिंद स्टूडेंट का मामला हो, चाहे वो मजदूर का मामला हो, चाहे वो प्रवासी जो इंटरनल माइग्रेशन इस देश में है उसका मामला हो, इस देश में आम आदमी की मौजूदा निजाम के दौर में क्या हैसियत है वो आपसे छुपा हुआ नहीं है। जरा देखिए, इस देश में नौ शहर है, पचास लाख से ऊपर की आबादी है, और इन नौ शहरों में प्रवासी मजदूरों की संख्या को देखिए। आप दिल्ली एनसीआर को देखिए, आप कलकत्ता को देखिए, आप मुंबई को देखिए, आप चेन्नई को देखिए, बैंगलोर, हैदराबाद, अहमदाबाद, सूरत और पुणे को देखिए, पता चल जाएगा कि इस देश में जो इंटरनल माइग्रेशन है उसका साठ फीसदी से ज़्यादा इन नौ शहरों में जाता है। क्या इन नौ शहरों की व्यवस्था को आम लोगों के लायक पर्व त्यौहार के समय में नहीं बनाया जा सकता था? क्या पर्याप्त संख्या में लोगों को ट्रेनें नहीं मुहैया कराई जा सकती थी? क्या वेटिंग लिस्ट को खत्म करने की दिशा में स्पेशल ट्रेनें ज़्यादा संख्या में नहीं चलाई जा सकती थी? सारे खर्च क्या सिर्फ बुलेट ट्रेन पर होंगे? सारे खर्च क्या वंदे भारत जैसी लग्जरी ट्रेनों पर होंगे? सारे खर्च क्या इस देश में सिर्फ और सिर्फ एक्सप्रेसवे बनाने पर होंगे? सारे खर्च क्या उस व्यवस्था पर होंगे जिस व्यवस्था की आम आदमी को कीमत चुकानी पड़े और आम आदमी उसका रत्ती भर भी फायदा उठाने की स्थिति में ना हो? और सरकार बनती किससे है? उस आम आदमी के वोट से। पांच किलो राशन देकर जिनके वोटों को यूं कहें कि खरीदा जा रहा है, उस खरीदे जाने वाले किसान सम्मान निधि दो हजार रुपये एक किस्त में, छह हजार रुपये पूरे साल में दी जाती है। चर्चा है कि बढ़ाकर आठ हजार कर दी जाएगी। क्या इस दौर में आठ हजार रुपये में परिवार तो छोड़िए, किसी एक व्यक्ति का एक साल का गुजारा हो सकता है?
कोई सरकार ये दावा कर सकती है? और उस दौर में लोग सूरत कमाने ही क्यों जाते हैं? बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लंबे अरसे से बिहार के लिए विशेष राज्य के दर्जे की मांग कर रहे हैं, ताकि विशेष राज्य का दर्जा मिलने के बाद औद्योगिक घरानों को टैक्स में छूट प्रदान की जा सके, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन यानी तेज औद्योगिकरण की दिशा में कदम बढ़ाया जा सके। लेकिन आज तक विशेष राज्य के दर्जे की मांग पर केंद्र सरकार ने कोई ध्यान नहीं दिया। सीधे सीधे वो पैकेज की बात करते हैं और पैकेज मिलता भी नहीं है, और जिस पैकेज का दावा किया जाता है उसमें केंद्र की अलग-अलग योजनाओं में स्वीकृत राशि को एक साथ क्लब करके उसे पैकेज के रूप में लोगों के बीच प्रचारित जो किया जाता है, उस प्रचार तंत्र पर ताली पीटने वाली उस भीड़ जो नेताओं की चुनावी सभाओं में उपस्थित होती है, उस ताली पीटने वाली भीड़ का ही कोई हिस्सा रहा होगा आज जिसकी सूरत में मौत हुई है। आज जो लोग सूरत के रेलवे स्टेशन पर घायल हुए हैं, आश्चर्य इस बात पर भी होता है कि सूरत शहर की जनसंख्या 55 लाख की, मैं भी उस सूरत शहर को जानता हूं, 55 लाख की आबादी वाले शहर, जी वो शहर जिस राज्य में, जिस वो जिस राज्य में वो शहर है, उस शहर में केवल रेलवे स्टेशन पर 4 प्लेटफॉर्म है, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर। 4 प्लेटफॉर्म के सहारे हिंदुस्तान के 9 शहरों, 9 सबसे बड़े शहरों में से एक शहर को उसके रेलवे स्टेशन को चलाया जा रहा है, उसके पब्लिक ट्रांसपोर्ट को चलाया जा रहा है। और उस दौर में सूरत एक ऐसी जगह पर जिसके एक तरफ बड़ौदा अहमदाबाद है तो दूसरी तरफ मुंबई है, इस देश के सबसे व्यस्ततम रेल मार्गों में से एक पर स्थित है, 4 प्लेटफॉर्म के सहारे चलेगी ट्रेन। क्या प्रधानमंत्री और रेल मंत्री को अपने गृह राज्य के औद्योगिक शहर के, इस देश के सबसे पुराने औद्योगिक शहर के रेलवे स्टेशन की थोड़ी भी सुध नहीं है? क्या मौजूदा दौर में वंदे भारत ट्रेनों के लिए जहां उद्घाटन होता है वहीं प्लेटफॉर्म पर साज सज्जा की जाएगी, वहीं प्लेटफॉर्म बढ़ाए जाएंगे? 2.5 लाख की आबादी वाले गांधीनगर में गांधीनगर कैपिटल के नाम से नया स्टेशन खड़ा हो जाएगा। देश के बड़े-बड़े शहरों से ट्रेन चलाकर वहां जोड़े, उसे जोड़ा जाएगा। लेकिन सूरत शहर में प्लेटफॉर्म नहीं बढ़ाए जा सकते क्या? सूरत शहर में किसी दूसरे स्टेशन का विकास नहीं हो सकता क्या? सूरत शहर में पर्व त्योहार के समय में मजदूरों को लाने और ले जाने के लिए विशेष ट्रेनों की पर्याप्त व्यवस्था नहीं हो सकती थी क्या? ये आंख खोल देने वाली तस्वीर ऐसे दौर में सामने आ रही है जिस दौर में तमाम तरह के डंके पीटे जा रहे हैं। डंके इस तरह से पीटे जा रहे हैं कि हिंदुस्तान को पिछले 9 सालों में पता नहीं कौन सी मायावी दुनिया में पहुंचा दिया गया है, जिस मायावी दुनिया में आम आदमी के तमाम कष्ट खत्म हो गए हों। इस देश ने वो तस्वीर भी देखी है जब सूरत और दूसरे औद्योगिक शहरों से अपने गांव की तरफ हजार, पंद्रह, सोलह सौ किलोमीटर तक लोग पैदल चलकर कोरोना काल में पहुंचे थे। वो तस्वीर भी लोगों ने देखी है जब एक बेटी अपने पिता को साइकिल पर बिठाकर हजार किलोमीटर साइकिल चला करके लेके गई है।
लेकिन उस दौर में लोगों ने यह भी देखा है कि एक कॉरपोरेट की उनतालीस हजार करोड़ की संपत्ति 10 लाख करोड़ को पार भी कर जाती है और गिरावट के बावजूद 4-5 लाख करोड़ के आसपास बची रहती है। क्या गरीबी और भ्रष्टाचार के खिलाफ सीबीआई ईडी का इस्तेमाल नहीं हो सकता था? क्या इस गरीबी के दौर में जब इस देश की इक्यासी फीसदी या इक्यासी करोड़ आबादी को, यानी लगभग 60 परसेंट, साठ फीसदी आबादी को जब सरकार खुद ही मान रही है गरीबी रेखा के नीचे है, तभी उन्हें राशन देना पड़ रहा है और जिसे उपलब्धि बताते हुए कह रही है, क्या उनके लिए पर्व त्योहार में आने जाने के लिए कुछ इंतजाम नहीं हो सकते थे? आज तक कभी आपने सुना नहीं होगा कि जब प्रवासी मजदूरों को इलेक्शन के समय में बसों में और प्राइवेट इंतजाम करके उनके घर तक ले जाया जाता है, उन्हें यहाँ तक कि कथित तौर पर पैसे भी दिए जाते हैं ताकि वो अपने गांव पहुंचकर किसी खास दल विशेष के पक्ष में वोट डाल सके, उस वक्त आपने किसी ने नहीं सुना होगा कि उन प्रवासी मजदूरों में से किसी की भगदड़ में कोई हताहत हो गया हो। कभी किसी ने नहीं सुना कि इलेक्शन के समय में जब औद्योगिक इलाकों से उनके नेटिव प्लेस पे मजदूरों को बसों में भर कर ले जाया जाता है या दूसरे स-, दूसरे यातायात के माध्यमों से जब उनके घर तक पहुंचाया जाता है उनके वोट डलवाने के लिए, उस वक्त तो ऐसा नहीं होता। उस वक्त तो वो सबसे बड़े वीआईपी होते हैं, उन्हें तमाम तरह से वो सुविधाएं दी जाती है ताकि वो सुरक्षित घर तक पहुंच सके। लेकिन जब वो पर्व के लिए, दीपावली और छठ के लिए अपने घर पर पहुंचते हैं, उस वक्त वो चुनाव वाली सुविधा देने वाले लोग कहाँ चले जाते हैं? भारतीय रेल, जिसे दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा नियोक्ता, सबसे बड़ा एम्प्लॉयर कहा जाता है, वो इतनी सुविधाएं देने में नाकाम क्यों है? और फिर रेलवे के ऑपरेशनल रेशियो का ढिंढोरा पीटने वाले रेल मंत्री और मौजूदा निजाम, मौजूदा सत्ता, क्या उस रेल, रेलवे की अव्यवस्था के ऊपर सिर्फ घड़ियालू, घड़ियाली आंसू बहाने तक सीमित रहेगा? सवाल उसका नहीं है। सवाल उसका नहीं है कि भारतीय रेल में 9 से बढ़कर 17 रेलवे जोन पिछले 20-25 सालों में हो गए। सवाल इसका है कि 9 से बढ़कर 17 रेलवे जोन जो 20-25 सालों में बढ़ाए गए, उसका आम आदमी के जीवन पर क्या असर पड़ा, रोजगार पर क्या असर पड़ा, रेलवे की सुविधाओं पर क्या असर पड़ा। राकेश मोहन कमेटी ने रेलवे के सुधार के लिए जो तमाम सिफारिशें की थी, उसका क्या असर पड़ा। क्यों ट्रेन डिरेल हो रही है, क्यों ट्रेनें देर से चल रही है, क्यों पैसेंजर ट्रेनों की संख्या घटाई जा रही है। छत्तीसगढ़ में कई हजार की संख्या में ट्रेनों के फेरे कम, कम हो गए। ये रिपोर्ट कुछ दिनों पहले आई थी। अलग-अलग राज्यों में पैसेंजर ट्रेनों की संख्या घटाई जा रही है। यानी प्रधानमंत्री के गृह राज्य में लोगों के चलने के लिए अहमदाबाद से मुंबई तक चलेगी तो बुलेट ट्रेन, लेकिन उन्हीं के गृह राज्य से बिहार, यूपी जैसे राज्यों में जहां से वोट लेने की बात आती है, मेरे परिवारजनों, इस तरह की बातें चुनाव आते आते होने लगती है। कभी चुनाव में कोई चौकीदार भी बन जाने की बात होती है, लेकिन जब उन मजदूरों के लिए सुविधा देने की बात हो, होती है, उस दौर में प्रधानमंत्री के नेतृत्व में काम करने वाला कैबिनेट और उस कैबिनेट के अधीन काम करने वाली भारतीय रेलवे सुविधाएं देने में क्यों पिछड़ रही है? उस आम आदमी को क्यों नहीं सुविधा मिल पा रही? ये सवाल इसलिए महत्वपूर्ण है कि आखिर लोग जब वोट डालने जाते हैं तो वोट किस नाम से डालते हैं, किस आधार पर डालते हैं? क्या वो सुविधाओं के लिए डाल रहे हैं? और यदि वो सुविधाओं के लिए नहीं डाल रहे हैं तब भी क्या उन्हें सुविधाएं नहीं मिलनी चाहिए? इन सब सवालों पर जो आज पर्दा उठा है वो भी प्रधानमंत्री के गृह राज्य से, उस राज्य से जहां वो साढ़े बारह सालों तक मुख्यमंत्री रहे हैं, उस राज्य से जिस गुजरात मॉडल को अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर वोटरों के बीच बेच करके, जिसकी ब्रांडिंग करके 2014 में सत्ता पाई गई थी, उस गुजरात मॉडल में यही दिखता है कि उस गुजरात के एक रेलवे स्टेशन पर महज 55 लाख की आबादी वाले शहर में चार प्लेटफॉर्म से स्टेशन चलाया जा रहा है। और चार प्लेटफॉर्म से जो स्टेशन चलाया जा रहा है वहां मजदूरों के लिए ट्रेनों की इतनी कम व्यवस्था है कि उसमें क्षमता से ज़्यादा भीड़ हो रही है। और क्षमता से भीड़ से ज़्यादा भीड़ होने की स्थिति में फिर वहां पर यात्रियों को प्लेटफॉर्म तक पहुंचाने ले जाने के लिए कोई मुकम्मल सिक्योरिटी के साथ किसी मुकम्मल व्यवस्था का अभाव दिखता है। क्यों दिखता है? क्योंकि सत्ता की नज़र में आम आदमी की हैसियत कीड़े मकोड़े की है। सत्ता की नज़र में आम आदमी की हैसियत सिर्फ हिंदू मुसलमान के नाम पर नैरेटिव गढ़कर और उस बाइनरी में चुनाव के समय उस मोह पास में बांधकर वोट लेने की है। और उस प्रवृत्ति के ऊपर जब आम आदमी जब वोट डालने जाता है तो कतई ये नहीं सोचता कि उसे ट्रेनों में भर कर जाना पड़ता है, कतई ये नहीं सोचता कि भेड़ बकरियों की तरह उसे ट्रेन में लद कर आना भी पड़ता है, कतई ये नहीं सोचता कि उस ट्रेन में उसकी स्थिति किस हद तक होती है कि कई कई घंटे तक बिना पानी बिना खाने के उन जनरल बोगियों में जहां पैर रखने की जगह तक नहीं है वहां पर उसे चलना पड़ता है। चाहे मुंबई की लोकल ट्रेन हो या इस देश के किसी दूसरे हिस्से की ट्रेन हो। वंदे भारत जैसी ट्रेन जिसमें कुल भारत की जनसंख्या तो छोड़ दीजिए, कुल रेल यात्रियों का भी एक फीसदी, एक परसेंट से, सिंगल परसेंट से लोग भी उसमें नहीं चढ़ते, उस वंदे भारत का ढिढोरा पीटा जा रहा है। सवाल महत्वपूर्ण इसलिए है कि हिंदुस्तान के आम आदमी के लिए, हिंदुस्तान के मेहनत कश आवाम के लिए मौजूदा व्यवस्था में, उस व्यवस्था की आर्थिक नीतियों में क्या है, उस व्यवस्था की ट्रांसपोर्टेशन पॉलिसी में क्या है। न तो सरकार के बनाए हुए एक्सप्रेसवे पर, हाईवे पर टोल का पैसा देकर अपने पैसे से चलने की या टोल देकर चलने की क्षमता, आर्थिक हैसियत इस देश के आम आदमी की है, और न ही वंदे भारत जैसी ट्रेनों में चलने की हैसियत उसकी है। उसकी हैसियत उसी खटारा बस में चलने की है जिसे यूपी में डग्गा मार बसें कहते हैं।
उस आम आदमी की हैसियत उसी जनरल बोगी वाली ट्रेनों में चलने की है, जिसे आमतौर पर लोग पैसेंजर ट्रेन या फिर लेबर ट्रेन कहकर संबोधित करते हैं। आप ट्रेनों के नाम देख लीजिए जो मजदूरों को लेकर जाती है, Shramik express, Janseva express, Jannayak express, Antyodaya express, और इसमें जनसेवा और जननायक और अंत्योदय जैसी व्यवस्था का सीधा अभाव दिखता है। और यही कारण है कि ट्रेनों में इस तरह की अव्यवस्था दिखाई दे रही है। तो देखते हैं आने वाले वक्त में रेलवे को लेकर, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को लेकर भारत सरकार किस प्रकार से अपनी नीतियों को पीपल फ्रेंडली, जनता के लिए बनाने की कोशिश करती है। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।